सर्दी का मौसम चल रहा है सर्द हवाओं से जन्मानस का हाल बेहाल है सर्द मौसमों में संसाधनों के आभाओं में गरीब निर्धन लोगों को बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ता है मुश्किल समय में गरिब और निर्धन लोगों की सहायता के रिए कई समाई सेवी हैं समाज सेवी आगे आते हैं और निर्धन लोगों की सहायता भी करते हैं शहर के देवी रोड पर स्वामी विवेका नंद युवा सेवा समित के तत्रधान में निर्धन और असहाय लोगों को कैम लगा कर कंबल वित्रित किये गए इस मौके पर पूर्व सांसत तेश पिताप यादों और सदर विधायक राजकमार यादों ने भी निर्धन और असहाय लोगों को कंबल वित्रित किये युवा समाई सेवी और स्वामी विवेका नंद युवा सेवा समित के पदाधिकारी अंकुष रिवास्तों ने बुद्ध और असहाय लोगों के पैरों में जूते पहनाए जिससे निर्धन और असहाय लोगों को सर्दी में चलने से कोई तकलीव ना हो सके कंबल पाकर निर्धन और असहाय लोगों के चेहरे खिल उठे इस मौके पर सपाजिलाद दक्ष देविन सिंग यादो, पूर्वे चेर्मेन नगर पालिका, साधना गुपता, दीपकदास, शेतन चतुरवेदी और कई लोग मौजूद रहे इस तरह के कारिक्रम से मैं समझता हूं के जहां समाज में लोग दबे कुछ ले जब अत्मन्ना उनकी मदद लगाता होती दाएगी तो निश्चे तो अपस समाज को में दिशा के लिगा था इसकी सेवा निरंतर पिछले तीन जनों से पराराम कर जी तो निरंतर तीस जनवर पर जिए तक चलेगी हम गरीव असाय लोग जो रात्तरी में हम दब निकलेंगे ब्रहमार पर जो भी मिलेगा में रोड किनारे असाय व्यक्ति उसको कंबल देंगे जरूएगे जरूवत पढ़ने पर उसके रासन नहीं है और अगर इसके हां पेरों में चक्पल है जूते बात करें सहयोगी तो हमारा विवेकरन दीवे समिटी हमारी समिटी यह उसमें चहर के सभी प्रमुख लोग रहता है यह सिर्फ एक मेरे परसनल संभव नहीं है चुकि हम हर वर्ष 300 से 400 कंबल बाटने के बाद फिर भी 100-200 कंबल और एक्स्टर बाटते हैं तो लंग सम हर वर्ष 600 कंबल बढ़ जाते हैं हमारे और जूतों का तो अंदाजा ही नहीं है आप देगें पिछले तीन निन में लगवग हम 90 जोरी बाट चुके हैं जूते और चप पर आगे भी यह सेवन इमेंटा चालू रहेगी तीस जनुरी तो बेर रिपोर्ट तेजस खबर